हेलो फेंड्स वल्कम है आपका हमारे इस टेक्निकल महताव यूरूप चैनल में और मैं हूँ अपका दोस्त महतावाल दोस्तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि चीन की पॉपलर गेम पबजी को इंडिया में बैन कर दिया गया है और बैन करने के कुछ घंटे बाद ही बॉलिवुड के एक्टर अक्षा कुमार ने गेमर्स के लिए खुश ख़बरी दी है खुश ख़बरी ये है कि पबजी के जग़ा फॉजी गेम लेकर आ रहे हैं भारत सरकार ने 118 चैनिज अप्लिकेशन को बैन कर दिया है जिसमें सबसे ज्यादा पॉपलर गेम पबजी ही था अक्षा कुमार के नए गेम का नाम FAUG यानि FAUG है दोस्तो ये जो गेम है FAUG इस गेम के नाम में ही राष्टवाद है जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारे देश के वजीर आजम नेरिंदर मोदी ने अपील किया है कि हम आत्म निर्भर बरें ये उसी का जवाब है इसलिए FAUG गेम को बनाया जा रहा है लेकिन अब सवाल ये उड़ता है कि इस FAUG गेम को कब लाँज किया जाएगा तो आपको बता दें कि हाल ही में अक्षे कुमान ने ट्यूटर पे ट्यूट किया है कि इस FAUG गेम को अक्टूबर के एंड में लाँज किया जाएगा FAUG का फुल फर्म होता है अगर हम बात करें PUBG की तो PUBG बहुत ही पॉपलर गेम था और शायद आपको ये बात जानकर बहुत ही ज़्यादा हैरानी होगी कि इस गेम को कडोरों लोग खेला करते थे खेर ये गेम तो बैन हो चुका है लेकिन FAUG गेम को अक्टूबर से पहले ही लाँज किया जा सकता है क्योंकि बताया जा रहा है कि इस गेम पर काफी तेजी से काम चल रहा है आपको बता दें कि अक्टूबर ने ये भी कहा है कि ये आत्म निर्भर की और एक बहुत बारा कदम है और सबसे अच्छी बात ये है कि इस FAUG गेम से जो भी कमाई होगी उस कमाई का 20% हिस्सा भारत के वीर जो शहीद हो जाते हैं तो उनके पडिवार वालों को ये पैसा मिलेगा ऐसा कहा जा रहा है दोस्तो अगर ऐसा हुआ तो ये काफी ज़्यादा अच्छा होगा हमारे देश वासियों के लिए जो शहीद हो जाते हैं उनके पडिवार वालों के लिए दोस्तो इस बात के लिए मुझे बहुती ज़्यादा खुशी है और मज़े की बात ये है कि इस गेम के जो मिशन और थीम है वो भारत के सेना के उपर होने वाली है लाइक भारत के सेना जो बॉर्डर पे जो भी चालेंजिस होते हैं जो फेज करते हैं वो इसमें दिखाया जाएगा दोस्तो जो लोग पबजी खिलना पसंद करते हैं जो की बैन हो चुका है तो आप निराश ना हो बस थोड़ी ही दिन की बात है फॉजी जब लाउंच हो जागा तब आफ खेल पाएंगे आपका क्या कहना है इस फॉजी गेम के बारे में क्या फॉजी गेम पबजी से बहतर बन पाएगा या नहीं आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं मुझे आपके कॉमेंट जाने का इंतजा रहेगा